Hello everyone, Prospect IAS के YouTube चैनल पे आप सबका स्वागत है। अगर आपने मेरे पुराने वीडियोस देखे हैं तो आप सब मुझसे परिचित होंगे, और अगर नहीं देखा है तो मैं अपना परिचय आपको दे देता हूं। मेरा नाम आदित्य है। मैं Prospect IAS में इंडियन पॉलिटी एंड गवर्नेंस यानी भारतीय राज व्यवस्था और शासन और PSIR यानी कि राजनीति विज्ञान और अंतर्राष्ट्रीय संबंध की क्लासेस लेता हूं। आज का मेरा उद्देश्य है कि मैं आपके साथ सिलेबस यानी कि पाठ्यक्रम पर थोड़ी सी बातें करूं। देखिए, ऑप्शनल का पेपर क्या है? ऑप्शनल का पेपर दो बड़े पेपर्स में विभाजित है, डिवाइडेड है, और हर एक पेपर के अपने सेगमेंट्स हैं। या ऐसे मान लीजिए किसी एक पेपर का उपविषय, उसमें कई सारे दर्ज किए गए हैं, वहां पर बाकायदा सूची मौजूद है यूपीएससी के नोटिफिकेशन में। आज मैं आपसे चाह रहा था कि सबसे पहले जो आपका पेपर वन है, जिसे Political Theory and Indian politics, राजनीतिक सिद्धांत और भारतीय राजनीति का पेपर माना जाता है, उसे कहा जाता है, मैं इस पेपर की थोड़ी सी जानकारी आप तक पहुंचाऊं, क्योंकि यूपीएससी की तैयारी करते हुए सबसे महत्वपूर्ण क्या है? सिलेबस, पाठ्यक्रम, मतलब क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है, है ना? What we need to read and what we should not read at all. तो आज हम लोग शुरू करते हैं आपके सिलेबस की सीरीज का पहला भाग। देखिए, जो आपका ये पहला पेपर है Political Theory और इंडियन पॉलिटिक्स का, इसमें पहला टॉपिक है Political Theory यानी कि राजनैतिक सिद्धांत। अब आप सोचिए, सिद्धांत शब्द का प्रयोग किया जा रहा है। इतना ही नहीं, अगर आप किसी विश्वविद्यालय से ग्रेजुएशन कर रहे होंगे पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स में, तो वहां विज्ञान शब्द का प्रयोग हो रहा है। तो पहली बात तो हमें यह समझ ही लेना है कि ये थ्योरी है क्या, किस तरीके से हम थ्योरी को समझते हैं, क्या थ्योरी हर चीज को कहा जाता है। मैं एक उदाहरण देता हूं। मान लीजिए मैं पैदल चल रहा हूं और केले का छिलका रोड पे गिरा हुआ है। तो आप सब लोगों ने पुराने कहानियां या वो कविताएं तो सुनी ही होंगी, है ना, फलाना सेठ सड़क पर लेट, है ना, केले के छिलके के दल के बल पर गिर गए और फट गया पेट, ऐसी कहानियां मिलती हैं। तो मान लीजिए मैं चल रहा हूं और केले के छिलके पर पैर पड़ता है। अब इससे दो से तीन संभावनाएं उत्पन्न हो जाती हैं। नंबर वन, मैं गिर सकता हूं, मेरा पैर फिसल जाएगा। नंबर दो, मैं बिछल सकता हूं पर गिरूं ना, मतलब ऐसे ऐसे करके मैं थोड़ा सा आगे बढ़ जाऊंगा। और नंबर तीन, कि मेरे ऊपर कोई असर ही ना हो, शायद मेरे जूते या मेरा पैर जो भी है वो बैलेंस कर ले, संतुलन कर ले। अब देखिए, इन तीनों में जो जो परिस्थितियां होंगी उसके अनुसार क्या हम थ्योरी बना सकते हैं? इस पे विवाद होगा। मान लीजिए अगर ये कहा जाए कि मैं चल रहा हूं, आप चल रहे हैं, हम सब चल रहे हैं और केले का छिलका रोड पर गिरा हुआ है। अगर थ्योरी बनती है तो उसका मतलब क्या होगा, वैज्ञानिक विधि से बनेगी तो, कि अगर मैं गिरा तो क्या बाकी लोग भी गिरेंगे? थ्योरी क्या कहेगी, इस पे डिबेट हो जाएगा कि गिर रहे हैं कि नहीं गिर रहे हैं। उसी तरह हम ये कह सकते हैं कि इस परिस्थिति में शायद संभावनाएं बढ़ सकती हैं, गिरने की संभावना ज्यादा होगी, तो उसको एक थ्योरी की तरह कुछ लोग पेश कर सकते हैं। लेकिन अब मैं आपको एक दूसरा उदाहरण देता हूं जहां पर निश्चित है कि आपको थ्योरी नजर आएगी। वो उदाहरण क्या होगा? मान लीजिए कड़ाके की ठंड पड़ रही है और जमीन के नीचे जो पानी पहुंचाने का पाइप है उसमें क्या ये बढ़ेगी संभावना कि पानी शायद जम जाए अगर बहुत कड़ाके की ठंड पड़ती है? जाहिर सी बात है वो थ्योरी है, वो लॉ है, वो काम करेगा, क्योंकि जैसे जैसे तापमान गिरता है पानी जमने की ओर बढ़ने लगता है। और इसके बाद अगर मान लीजिए कोई घटना घटती है कि अचानक से जनवरी में कड़ाके की ठंड पड़ी, बहुत ठंडी पड़ी, और अगले दिन पानी का सप्लाई होना शुरू हुआ और पाइप फट गया, तो हम लोग क्या बोलेंगे? पानी जमने के कारणवश ये पाइप फटा। इस तरीके से थ्योरी काम करता है। तो अगर मान लीजिए थ्योरी को आप बहुत सिंपल समझना चाहें तो इससे आगे बढ़ के हम क्या पूछेंगे, क्या पॉलिटिक्स का कोई थ्योरी है? ये Political Theory है क्या? आपको सबसे पहले इसका अर्थ समझना है। जो पहला टॉपिक है वो आपको यही समझाना चाह रहा है कि आप Political Theory से क्या समझते हैं। उसके बाद आपको Political Theory समझने के जो अप्रोचेस हैं, उपागम हैं या अवधारणाएं हैं, इसके बारे में जानकारी लेनी है। अब आप अलग-अलग पुस्तकें पढ़ेंगे ना, तो अलग-अलग पुस्तकों में इसके बारे में अलग-अलग प्रकार से वर्णन किया गया है। जैसे कुछ लोग क्या करेंगे, ट्रेडिशनल थ्योरीज बताएंगे यानी पारंपरिक थ्योरीज, और मॉडर्न थ्योरीज बताएंगे। कुछ लोग क्या करेंगे, हिस्टोरिकल थ्योरीज बता देंगे, और कुछ लोग आपको बता देंगे कंटेम्प्रेरी थ्योरीज, और फिर इसके अन्य विभाजन कर दिए जाएंगे। जैसे ट्रेडिशनल में, पारंपरिक में आदर्शवादी लोग मिल जाएंगे, संस्थानवादी लोग भी मिल जाएंगे, व्यक्तिवादी लोग भी मिल जाएंगे, विधि, लॉ, लीगल ये लोग भी मिल जाएंगे। और मॉडर्न थ्योरीज, कंटेम्प्रेरी थ्योरीज में समाजशास्त्र से कैसे थ्योरी आ रहा है, एंथ्रोपोलॉजी से कैसे थ्योरी आ रहा है, राजनीतिक अर्थव्यवस्था, पॉलिटिकल इकोनॉमी से कैसे थ्योरी आ रहा है Political Theory का, इसके बारे में आपको वर्णन मिल जाता है। तो जो आपका पेपर वन है उसका जो पहला टॉपिक है, इसमें आप ये दो बड़ी चीजों को पढ़ते हैं। सबसे पहला Political Theory क्या है, उसमें क्या पढ़ेंगे, मीनिंग क्या है, इसका अर्थ क्या है और अप्रोचेस क्या है। इतना ही नहीं, जब आप इसके आगे बढ़ते हैं तो आपका अगला टॉपिक बनता है थ्योरीज ऑफ स्टेट, यानी राज्य के सिद्धांत। अब देखिए, राज्य अपने आप में ना बड़ा दिलचस्प शब्द है। जब कभी हम लोग यहां पढ़ाते हैं और बच्चों से मैं पूछता हूं कि राज्य क्या है, या मुझे खुद याद है जब मैं दिल्ली विश्वविद्यालय में अपनी पहली क्लास ले रहा था और मैंने बच्चों से पूछा व्हाट इज स्टेट. हो सकता है मैं जो बात कहने वाला हूं उसमें से आप सब लोगों को, बहुत सारे लोग बहुमत में कहेंगे कि हाँ सर, हमने भी शायद यही गलती की थी और हमने भी यही समझा था। अचानक से जवाब आता है, सर राज्य मतलब राजस्थान, सर राज्य मतलब बिहार, सर राज्य मतलब उत्तर प्रदेश।
नहीं, यहां पर हम एक बहुत बड़े राजनीतिक संस्थान की बात कर रहे हैं, हम एक बहुत बड़े ढांचे की बात कर रहे हैं जिसे स्टेट कहा जाता है। ये राज्य सरकार से अलग होता है, it is different from the government. कुछ लोगों की हम बात माने तो government came before the state, यानी सरकार राज्य के अस्तित्व में आने से पहले ही आ चुकी थी वजूद में, यानी वो पहले से ही मौजूद थी। गवर्नमेंट प्रीसीड्स द स्टेट. और फिर धीरे धीरे जैसे जैसे राज्य का ढांचा मजबूत हो जाता है, यही राज्य सरकार को अपने प्रशासनिक अंग की तरह ले लेता है, अपने अधीन कर लेता है। So government becomes the administrative apparatus of the state. और फिर आप सब शायद जानते होंगे कि स्टेट के चार प्रमुख तत्वों को पढ़ा दिया जाता है, लेकिन जानते हैं यूपीएससी में ऑप्शनल लेवल में इतना पढ़ना काफी नहीं है। मोंटेवीडियो कन्वेंशन में लिखा हुआ है, मैक्स वेबर जैसे विचारकों ने लिखा हुआ है इसके बारे में, वहां तक सीमित रहना हमारे लिए काफी नहीं है। हमें क्या पढ़ना है? स्टेट को तो समझना ही है कि ये स्टेट है क्या, और उसमें भी कई प्रकार के स्टेट हैं। आपको पहले के स्टेट की अवधारणा अलग मिलेगी, फिर आप चले जाते हो आपको पता लगता है फ्यूडल स्टेट नाम की कोई चीज होती है, पॉलिटी ऑफ स्टेट्स नाम की भी एक चीज होती है, एब्सोल्यूटेड स्टेट कुछ और होता है, डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेट कुछ और होता है। और इसके बारे में अलग अलग धारणाएं हैं कि ये राज्य कैसे उत्पन्न हुआ है, राज्य की उत्पत्ति कैसे हुई है, राज्य का चरित्र कैसा है और राज्य के प्रमुख कार्य क्या हैं। इन तीन बड़े बिंदुओं पर अलग अलग थ्योरीज ने अपना विचार प्रस्तुत किया है। मसलन how the state got into existence और came into existence, how it was formed. Number two, what are the different functions of the state, and number three, again, what is the character और नेचर ऑफ द स्टेट. इस तरीके से राज्य के बारे में एक आरंभिक समझ को बनाया जाता है। और आपका जो यूपीएससी का पेपर वन का ये दूसरा टॉपिक है, ये आपसे इन्हीं थ्योरीज के बारे में एक अच्छी समझ की अपेक्षा करता है, that you have a proper understanding regarding the theories of the state. और आपको कौन-कौन सी थ्योरीज पढ़नी है? सबसे पहले आपको पढ़नी है लिबरल थ्योरी ऑफ स्टेट, यानी कि उदारतावादी राज्य का सिद्धांत। कभी-कभी इसको उदारवादी भी बोल देते हैं। मेरा ये मानना है चाहे आप उदारवादी बोलें चाहे उदारतावादी बोलें, दोनों शब्द एक दूसरे के पर्याय की तरह हैं। किंतु अगर हम इसे अकादमिक अध्ययन से देखेंगे तो हिंदी में उदारतावादी शब्द ज्यादा बेहतर होगा। मैं आपको फिर से बता देता हूं, बड़ी-बड़ी पुस्तकों में अलग-अलग जगह पे गूगल से ट्रांसलेट करके उदारवादी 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 शब्द चलता रहता है। जब आप यहां पढ़ाई करते हैं तो मैं आपको बताता हूं कि सही शब्द कौन सा है। तो उदारतावादी शब्द ज्यादा बेहतर है, न कि उदारवादी। अंग्रेजी में तो हमें दिक्कत ही नहीं है, लिबरल वर्ड एक ही यूज होता है। तो पहला आपको सिद्धांत जानना है लिबरल थ्योरी ऑफ स्टेट।
दूसरा जानना है neo liberal theory of state, यानी नव उदारतावादी राज्य का सिद्धांत, वो कैसे देखते हैं, नव उदारतावादी उपागम किस प्रकार से राज्य के सिद्धांत को गढ़ता है, बनाता है, उसका सूत्रीकरण करता है, how it is formulated, how it has worked upon the theory of state. इतना ही नहीं, आगे बढ़ के आप फिर पढ़ते हैं मार्क्सिस्ट थ्योरी ऑफ स्टेट, यानी राज्य का मार्क्सवादी सिद्धांत, कार्ल मार्क्स, फ्रेडरिक एंगल्स और उसके आगे तमाम लोग जिन्होंने स्टेट पर अलग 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 विचार प्रस्तुत किए। इतना ही नहीं, फिर आप अगला थ्योरी पढ़ेंगे प्लूरलिस्ट थ्योरी ऑफ स्टेट, यानी राज्य का बहुलतावादी सिद्धांत। और इसमें भी बड़ी रोचक पुस्तकें हैं, उनका नाम मैं अभी नहीं लेना चाहता, पर यह थ्योरी बहुत कमाल की है और वो प्लूरलिज्म के माध्यम से बताना चाह रहे हैं। इसमें हमें रॉबर्ट डाल जैसे लोग काफी मदद करेंगे। इतना ही नहीं, फिर आप पढ़ेंगे post colonial theory of state, उत्तर औपनिवेशिक, हम सब उपनिवेश रहे, हमें अंग्रेजों ने अपना गुलाम बनाया, हम उनकी कॉलोनी रहे, तो हम जिस प्रकार से राज्य को देखेंगे, हमारे राज्य को देखने का जो दृष्टि है वो इंग्लैंड में किसी उदारतावादी व्यक्ति द्वारा लिखे जा रहे राज्य के सिद्धांत से अलग होगी। अगर इंग्लैंड में कोई व्यक्ति है जॉन लॉक जैसा, ठीक है, इंग्लैंड में कोई व्यक्ति है थॉमस हॉब्स जैसा, इंग्लैंड में कोई लिख रहा है अन्य आधारों पर राज्य के बारे में, अगर जॉन स्टुअर्ट मिल कुछ लिख रहे हैं, उनका राइटिंग अलग होगा। वहीं उत्तर औपनिवेशिक समाज से यदि कोई लिख रहा है तो उनकी राइटिंग अलग होगी। अगर हमजा अलावी लिखेंगे तो वो मार्क्सवादी चिंतन भी लाएंगे और उत्तर औपनिवेशिक चिंतन भी लाएंगे। अगर पार्थो चैटर्जी लिख रहे हैं तो उनका राज्य को देखने का सिद्धांत बहुत ही अलग होगा। इतना ही नहीं, इसके बाद आप पढ़ते हैं फेमिनिस्ट थ्योरी ऑफ स्टेट, यानी नारीवाद इसको बोल दिया जाता है, किंतु यूपीएससी के पाठ्यक्रम में बकायदा नारी अधिकारवादी इस पर जोर दिया गया है। देखिए, इसलिए मैं कह रहा था, मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया है कि आपको सिलेबस को बहुत ध्यान से पढ़ना है और आप सिलेबस का ना अनुवाद मत पढ़िए, आप ओरिजिनल सिलेबस उठाइए। इंग्लिश के बच्चे भी हिंदी के सिलेबस को देखें और हिंदी के बच्चे भी इंग्लिश के सिलेबस को देखें कि क्या कहीं पर भी नारीवाद शब्द के साथ या उसकी जगह नारी अधिकारवादी शब्द लिखा हुआ है, क्या फेमिनिज्म को इस तरीके से भी बताया जा रहा है। तो फेमिनिस्ट थ्योरी ऑफ स्टेट, हम ये जानना चाहेंगे कि राज्य एक तरफ और पितृसत्ता एक तरफ, क्या इन दोनों के बीच में कोई संबंध है? यदि राज्य समाज द्वारा निर्मित है, समाज से निकल रहा है, समाज उसका निर्माण कर रहा है, और यदि समाज पितृसत्तात्मक आधारों पर चल रहा है, if the state is emerging out of society, if the society is leading the creation of the state, and if that society is patriarchal, it is operating under the structure of power of a patriarchy, तो क्या राज्य स्वयं पितृसत्ता का पक्षधर होगा? क्या राज्य की उत्पत्ति, राज्य का चरित्र और राज्य के कार्य में पितृसत्तात्मक झलकियां हमें मिलेंगी? इस प्रकार से नारी अधिकारवादी या नारीवादी इस प्रश्न को समझने का प्रयास करते हैं। So whether the state's creation और the method of creation of state has some kind of connection with patriarchy, whether the character or the nature of state is patriarchal, whether the work of the state is leading to reinforcement of patriarchy. On these three different vantage points, the feminist movement and the feminist theory will try to understand the nature of state. यानी आपको थ्योरीज ऑफ स्टेट में बहुत सारी थ्योरीज नहीं पढ़नी है, आपको इन्हीं थ्योरीज पर फोकस करना है। मैं पुनः दोहरा देता हूं, नंबर वन आपको पढ़ना है लिबरल या उदारतावादी या उदारवादी theory of state. Number two neo liberal यानी कि नव उदारतावादी थ्योरी ऑफ स्टेट। हम इसमें बाकायदा हायक हो गए, मिल्टन फ्राइडमैन हो गए, ऐसे लोगों को पढ़ेंगे। फिर आप जाएंगे मार्क्सिस्ट थ्योरी ऑफ स्टेट पे, है ना, आप उसमें चाहें तो बॉब जेसप को पढ़ लीजिए, दस तरह के लोगों के विचारों को हम लोग इसमें पढ़ेंगे। फिर आगे बढ़ेंगे और हम लोग पढ़ेंगे प्लूरलिस्ट थ्योरी ऑफ स्टेट, उसके बाद हम लोग जाएंगे post colonial theory of state, और फिर हम लोग पढ़ेंगे फेमिनिस्ट थ्योरी ऑफ स्टेट। इसमें एक और चीज जान लीजिए, सिलेबस ऐसा ही क्यों है? एक तरफ सिलेबस क्या कह रहा है, बड़े बड़े अवधारणाओं को समझने की अपेक्षा आपसे कर रहा है कि आपको लिबरलिज्म पता हो, आपको मार्क्सिज्म पता हो, आपको नियो लिबरलिज्म पता हो और आपको प्लूरलिज्म पता हो। उसके बाद यूपीएससी चाह रहा है कि आपको अपनी स्थिति भी पता हो, आपको क्रिटिकल थ्योरीज भी पढ़नी है। और क्रिटिकल थ्योरी के दायरे में कई बार लोग मार्क्सिज्म को रखते हैं, जाहिर सी बात है रखा जाता है, लेकिन ज्यादा महत्वपूर्ण बन जाता है इससे जोड़कर post colonial theory of state यानी उत्तर औपनिवेशिक राज्य का सिद्धांत, और फेमिनिस्ट थ्योरी ऑफ स्टेट यानी नारी अधिकारवादी या नारीवादी राज्य का सिद्धांत। इतना ही नहीं, इसके बाद हम लोग उतरेंगे जिसे हम कहते हैं राजनैतिक संकल्पनाएं, और राजनैतिक संकल्पनाओं में भी जो मानकीय संकल्पनाएं हैं, मतलब नॉर्मेटिव कॉन्सेप्ट्स, ठीक है, जो पॉलिटिकल कॉन्सेप्ट्स कहलाते हैं, स्टेट भी पॉलिटिकल कॉन्सेप्ट है, उसमें फिर नॉर्मेटिव कॉन्सेप्ट्स, तो हमें पढ़ना होगा न्याय का विचार यानी कि जस्टिस। ये अपने आप में एक नायाब शब्द है। अगर आप लोग पॉलिटिकल साइंस के बारे में थोड़ी बहुत भी समझ रखते हैं तो आपने शायद इनका नाम सुना होगा, जॉन रॉल्स। कहा जाता है कि आज के समय पे न्याय पे उनसे अच्छा काम किसी ने नहीं किया है। या फिर भारत के, भारतीय मूल के बहुत बड़े व्यक्ति अमर्त्य सेन, उन्होंने लिखा है जस्टिस के बारे में। आपने शायद माइकल वॉल्जर का नाम सुना हो, उन्होंने लिखा है। यहां तक कि माइकल सैंडल जैसे लोगों ने भी जस्टिस के ऊपर लिखा है। या फिर आपने शायद इनका नाम सुना हो, प्लेटो। कई बार उनको लोग हंसी मजाक में या एक और शब्द चलता है अफलातून, तो आपने शायद प्लेटो का नाम सुना हो, उनकी बहुत कालजयी पुस्तक है रिपब्लिक, वहां पर भी आपको जस्टिस का विचार मिल जाएगा। मतलब जस्टिस है क्या? मुझे अक्सर जॉन रॉल्स का ये परिभाषा बड़ी अच्छी लगती है कि अगर आप राजनीति विज्ञान की दृष्टि से देखेंगे तो जस्टिस राजनीतिक संस्थानों के प्राथमिक मूल्यों में से एक है। जो उनकी पुस्तक है ना थ्योरी ऑफ जस्टिस, उसके पहले पन्ने पर सबसे पहले उन्होंने यही समझाया समझाना चाहा है कि justice is one of the foremost और prime value of political institutions, virtue की तरह है। एक तो हम जस्टिस के बारे में सारे विचार जानेंगे और फिर आपका सिलेबस चाह रहा है कि आप रॉल्स के थ्योरी को जरूर पढ़ें, इसमें बहुत कुछ जानना होगा। Procedural theory of justice, distributive theory of justice, तमाम तरह की बातें हमें इसमें पढ़नी होंगी जो आपके सिलेबस के दायरे में आती हैं। और फिर आप इसमें जानेंगे कि रॉल्स की थ्योरी का कम्युनिटेरियन क्रिटिक क्या है, यानी रॉल्स के न्याय के सिद्धांत का सामुदायवादी या समुदायवादी जो व्यक्ति हैं या विचारधारा है उनकी आलोचना क्या है, कैसे उन्होंने इसकी थ्योरी की आलोचना की है, how they have criticised the communitarians, they have criticised Rawls theory of justice. ये आपका अगला टॉपिक बनता है। इतना ही नहीं, जस्टिस के बाद मानकीय मूल्यों का विचार और प्रबल हो जाएगा और आप पढ़ेंगे इक्वालिटी, जिसे हम लोग आमतौर पर समानता बोल देते हैं और कभी-कभी इसके पर्याय के रूप में समता शब्द का प्रयोग भी किया जाता है। लेकिन जब मैं आपको पढ़ाऊंगा तो मैं आपको बताऊंगा कि कायदे से समता और समानता में थोड़ा सा अंतर है। वो क्लास की बात होगी, एक डिटेल्ड कॉन्सेप्ट है, उसको तुरंत पांच मिनट में नहीं समझाया जा सकता। अभी के लिए फिर मैं क्या कर रहा हूं, मैं अंग्रेजी में ही बोल देता हूं इक्वालिटी। और इक्वालिटी में आपको क्या-क्या पढ़ना है, सोशल, पॉलिटिकल और इकोनॉमिक इक्वालिटी, यानी कि सामाजिक, राजनैतिक और आर्थिक समानता। अब आप सोचिए, थोड़ा सा भारत के बारे में सोचिए, क्या न्याय और समानता को एक साथ मिलाकर कहीं पर इन तीन शब्दों का प्रयोग किया गया है, सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल, कहीं पर भी? मेरे ख्याल से आप समझ गए। भारतीय संविधान की उद्देशिका में, the preamble to the Indian constitution, वहां पर social, economic and political justice की बात हो रही है। इसका मतलब क्या हुआ, जो पिछला विचार पढ़ा न्याय, उससे समानता को जोड़ना है और फिर समानता के जो आयाम है, इक्वालिटी का जो आयाम है, सोशल, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, ये जो आयाम है, इसके बारे में जानकारी लेके हमें आगे बढ़ना है। बहुत तरह की थ्योरीज यहाँ भी आएंगी, हम एरिस्टोटल को भी देखेंगे, हम लोग रूसो को भी देखेंगे, हम हॉब्स को भी देखेंगे, हम आगे बढ़कर मार्क्स को भी देखेंगे, हम अंबेडकर को भी पढ़ेंगे और गांधी को भी इसमें थोड़ा सा समझने का प्रयास करेंगे। तमाम तरह से रॉल्स आएंगे, डॉर्किन आएंगे, इन सब लोगों को थ्योरी ऑफ इक्वालिटी के माध्यम से हमें समझना होगा। इतना ही नहीं, फिर आप पढ़ेंगे इक्वालिटी और फ्रीडम के बीच का संबंध, what is the relationship between equality and freedom, कि एक तरफ स्वतंत्रता और एक तरफ इक्वालिटी, ठीक है, अभी के लिए समानता। यानी क्या संबंध है दोनों के बीच में, क्या इस संबंध की वजह से दोनों मूल्यों में हमें संतुलन बिठाना आवश्यक है, या क्या हम ये कह सकते हैं कि समाज को सिर्फ फ्रीडम दीजिए, इक्वालिटी के बारे में मत सोचिए, या क्या हम ये कह सकते हैं कि केवल इक्वालिटी की बात कीजिए, फ्रीडम के बारे में मत सोचिए? नहीं, दोनों में संबंध क्या है? क्या ये एक दूसरे के विरोधी हैं? क्या ये एक दूसरे के संपूरक हैं? Are they in opposite direction with each other, dire opposition, और are they complementary to each other? And whatever be it, how so? कैसे ये दोनों से एक दूसरे के पूरक हैं, कैसे ये एक दूसरे से अलग हैं? यानी हम अगली चीज पढ़ते हैं relationship between equality and freedom. फिर इक्वालिटी में आपको एक और चीज पढ़नी है, जिसको हम लोग बोलते हैं एफर्मेटिव एक्शन। इसे हिंदी में कहा जाता है सकारात्मक कार्रवाई। एक तरीके से वरीयता प्रदान करना किसी, किसी एक दुर्बल वर्ग को, उपेक्षित वर्ग को। लेकिन जानते हैं एफर्मेटिव एक्शन के कई प्रकार के संस्करण होते हैं। There are different variants of affirmative action, सकारात्मक कार्रवाई के। Some things are known as strong variants of affirmative action, some are lighter variants of affirmative action, यानी एक कठोर रूप में सकारात्मक कार्यवाही और थोड़ी सी लचीली, नम्य या सुनमनीय रूप में सकारात्मक कार्यवाही। कई बार बच्चे मुझसे पूछते हैं कि सर जरूरत ही क्या है, और मुझे अक्सर लिंडन बी जॉनसन का एक तर्क याद आता है। मैं आपको आज वो बता देता हूं, क्लास में इस पे और अच्छी चर्चा होगी। उन्होंने एक तर्क दिया था, अमेरिका के व्यक्ति हैं वो, बहुत बड़े पद पर रहे, आपका होमवर्क है, आप पता लगाइए कि वो कौन से पद पे थे, mister Johnson, Lyndon B Johnson. और उन्होंने एक बात कही कि कल्पना कीजिए कि किसी व्यक्ति को बहुत समय से बांध कर रखा गया हो, बंद रखा गया हो, या उसके पैरों में बेड़ियां हो, अचानक से हम उसके लिए एक द्वार खोल दें कि ये दरवाजा खुल गया है, जाइए आप आजाद हैं। क्या इतना करना काफी होगा, या वो उस द्वार तक चल सके इसे सुनिश्चित करना भी आवश्यक होगा? आप सब शायद जवाब जानते हैं, सकारात्मक कार्यवाही यही काम करती है। एक और उदाहरण मैं देता हूं। आप सब लोगों ने हो सकता है अपने स्कूल में दौड़ने वाली प्रतियोगिता में भाग लिया होगा, है ना, यू मस्ट बी रनिंग, है ना, धावक जो होते हैं। या आपने शायद ओलंपिक के खेल देखे होंगे जहां पे लोग दौड़ रहे हैं। तो कई सारे एक तरीके से अंडाकार रूप में क्षेत्र होता है, सर्कल होता है, है ना। और जो खिलाड़ी सबसे अंदरूनी सर्कल में है, उस अंडाकार सर्कल में, अगला खिलाड़ी जो है वो उससे थोड़ा आगे खड़ा होता है, तीसरा खिलाड़ी और आगे होता है, चौथा उससे आगे होता है, और पांचवा खिलाड़ी सबसे आगे खड़ा होता है। लेकिन जो इनकी फिनिशिंग लाइन है, यानी जहां पर इनकी रेस समाप्त होती है, वो सीधी होती है, है ना। अब मैं बच्चों से पूछता हूं कि बेटा ऐसा क्यों, बच्चियों ऐसा क्यों, ऐसा क्यों किया जाता है? तो वो कहते हैं सर अगर जो सबसे बाहर खड़ा है उसे भी उस जगह से उसकी रेस शुरू कराई जाए जहां पे सबसे अंदरूनी सर्कल का व्यक्ति खड़ा है, तो उस व्यक्ति को उतना भाग और एक्स्ट्रा दौड़ना होगा।
यानी वो एक्स्ट्रा दौड़ेगा। तो वो उसको एक्स्ट्रा ना दौड़ना पड़े, उसके साथ न्याय हो सके, इसीलिए उसे थोड़ा सा आगे किया जाता है। मतलब क्या हुआ कि हम दरअसल एक प्रकार से उसे आगे बढ़ाकर न्याय स्थापित कर रहे हैं, उसे आगे बढ़ाकर समानता स्थापित कर रहे हैं। ये असमानता नहीं है, सकारात्मक कार्यवाही यही काम करती है। और इसका जो एक स्ट्रॉन्ग वर्जन है, कठोर संस्करण है, उसे आप सब लोग जानते होंगे, उसका नाम है रिजर्वेशन, ठीक है, कोटा, आरक्षण। तो हम इसकी बहस से गुजरेंगे, ये क्यों जरूरी है, इसकी क्या सीमाएं हैं, इसे और बेहतर कैसे बनाया जा सकता है, इन सभी प्रश्नों से हमें इस टॉपिक में गुजरना होता है। इतना ही नहीं, इसके बाद आप पढ़ते हैं राइट्स। यहां पर आज के लिए मैं आपको बता देता हूं, जब कभी भी आप राजनीतिक सिद्धांत की पढ़ाई कर रहे हैं तो हमेशा ध्यान रखिएगा, एक तरफ है लिबर्टी का विचार, अभी के लिए आप फ्रीडम बोल लीजिए, लेकिन लिबर्टी और फ्रीडम में अंतर है, तो मैं लिबर्टी इस्तेमाल करूंगा, हिंदी में आप उसे स्वतंत्रता फिलहाल के लिए कह सकते हैं। लिबर्टी का विचार है, एक तरफ इक्वालिटी का विचार है, एक तरफ जस्टिस का विचार है। लेकिन जब आप इन तीन मूल्यों के सामने अधिकार को रखते हैं ना, राइट्स के विचार को, तो राइट्स में जो मानकीय मूल्य का आयाम है वो थोड़ा कम है, बल्कि राइट्स की उपयोगिता वाला जो मूल्य है वो ज्यादा मजबूत है। It means that in comparison to the values of liberty, to the to the value of justice and equality, the value of rights is more of instrumental in nature. It's more instrumental. उपयोग, उपकरण के रूप में ज्यादा इस्तेमाल होता है। शायद आप लोग नहीं समझ पा रहे तो मैं इसे उदाहरण से बताता हूं। Right to equality, right to justice, right to liberty, यानी अधिकार किसी चीज के लिए है, यानी वो एक उपकरण के रूप में मौजूद है। तो इसे कई बार मानकीय मूल्यों में हमेशा जस्टिस, लिबर्टी, इक्वालिटी के नीचे रखा जाता है। लेकिन एक और बात बताऊं, अगर ये ना होना तो ऊपर वाले मूल्यों को समाज में लागू करवाना कठिन हो जाएगा। अगर अधिकार नहीं है, राइट टू लिबर्टी नहीं है, तो वो लिबर्टी क्या है, खोखली होगी। अगर राइट टू इक्वालिटी नहीं है तो वो इक्वालिटी क्या है, खोखली होगी। अगर राइट टू जस्टिस नहीं है तो आप इनजस्टिस के विरुद्ध आवाज कैसे उठाएंगे, कैसे समाज में न्याय स्थापित करेंगे। तो अधिकार उपयोग की तरह आता है और एक उपकरण के रूप में हम इसका प्रयोग करते हैं, यानी मानकीय मूल्य ये भी है, लेकिन ये इंस्ट्रूमेंटल ज्यादा है। कॉन्सेप्चुअली इस बात को हमेशा दिमाग में रखिएगा। इतना ही नहीं, अब आपको इसमें क्या-क्या पढ़ना है, अधिकार का अर्थ क्या है, बहुत सिंपल, वो तमाम हक, वो तमाम दावे जिसके हम हकदार हैं जब हम किसी राजनीतिक समुदाय का भाग बनते हैं। These are all dues, all those things to which we are entitled when we become part of a political community, as simple as that. और फिर इसकी बहुत सारी थ्योरीज हैं। नेचुरल राइट्स थ्योरी है, नैसर्गिक अधिकारों की थ्योरी, प्राकृतिक अधिकार भी बोल देते हैं, लीगल राइट्स की थ्योरी है, विधिक अधिकारों की थ्योरी, यूटिलिटेरियन राइट्स की भी एक थ्योरी है, उपयोगितावादी सिद्धांत से। यहां तक कि आज के समय में मार्क्सवादी अधिकार का भी सिद्धांत है, नारीवादी अधिकार का भी सिद्धांत है आदि। मतलब अधिकारों के बहुत सारे सिद्धांत और बहुत सारी अवधारणाएं समाज में चल रही हैं, राजनीति विज्ञान के दायरे में चल रही हैं। तो पहला काम करना है, अधिकारों के बारे में एक अच्छी समझ को हमें बनाना है। इतना ही नहीं, फिर हम आगे पढ़ते हैं different kinds of rights, social rights, political rights, cultural rights, legal rights, human rights, कई तरह के अधिकार। अभी तो केवल मैं थोड़ा सा ही बता सकता हूं ना, ओरिएंटेशन की क्लास में मैं इसको बहुत विस्तार से समझाता हूं। तो कई प्रकार के अधिकार जो होते हैं, टाइप्स ऑफ राइट्स, ये हमें पढ़ना होता है। सिविल राइट्स क्या होता है, कल्चरल राइट्स क्या होता है, वगैरह वगैरह, और इनके बीच के अंतर, साथ ही साथ इनके बीच के संबंध, और तीसरा इनका विकास कैसे हुआ है, सबसे पहले कौन से अधिकार आए, फिर वो किसमें तब्दील हुए, इन अधिकारों का दायरा कैसे बढ़ा, how this transformation happened, what were the different forces acting in, in order to ensure the expansion of our rights। तो हमें इसके बारे में पढ़ना होता है। और फिर आगे बढ़ के हम लोग पढ़ते हैं कॉन्सेप्ट ऑफ ह्यूमन राइट्स। देखिए ह्यूमन राइट्स का जो विचार है ना, ये बहुत महत्वपूर्ण विचार है। आप चले जाइए द्वितीय विश्व युद्ध के समय में, जब मैं जर्मनी में गेस्ट साइंटिस्ट की तरह काम कर रहा था यूनिवर्सिटी ऑफ वुर्ट्सबर्ग में, तो जिस कमरे में मैं किराए पर रहता था ना, उस कमरे के बाहर तांबे के प्लेट्स थे। चार प्लेट्स थे मेरे कमरे के बाहर। घर के बाहर निकलते ही घर के द्वार पे वो चार तरह के वो तांबे के प्लेट्स थे। तो पहली बार जब मैंने देखा तो मुझे लगा ये शायद एड्रेस होगा या कुछ सिंबल होगा यहाँ पे है। फिर मैंने बड़ा गौर से उसको देखा। जब मैंने गौर से देखा तो मुझे पता लगा कि द्वितीय विश्व युद्ध के पहले जब जर्मनी में हिटलर का शासन था तो इस घर से चार लोगों को जो यहूदी थे उन्हें कंसंट्रेशन कैंप में भेजा गया था। वहां पर एक महिला का भी जिक्र था जो शायद मानसिक रूप से थोड़ी सी असमर्थ थी। She was not mentally strong and able. वैसे लोगों को हिटलर की सरकार कुछ मानती नहीं थी, लेकिन जानते हैं इससे बुरा क्या था? उनके ऊपर एक्सपेरिमेंट किए जाते थे और उस तांबे पर यह दर्ज था कि पहले इस महिला को कहां ले जाया गया, कौन से हॉस्पिटल में, जहां उनके शरीर पर एक्सपेरिमेंट्स हुए। जब शरीर पर एक्सपेरिमेंट हो गए उसके बाद उनको कंसंट्रेशन कैंप में भेज दिया गया जहां उनकी मृत्यु हुई। फिर मुझे लगा कि शायद ये इसी घर से तो नहीं हुआ होगा, पूरे जर्मनी में ये हुआ, बल्कि कह लीजिए यूरोप के बड़े भाग में ये हुआ। तो जर्मनी के लगभग प्रत्येक शहर में जिस जिस घर से ऐसा हुआ है, जहां जहां से, वहां पर ये तांबे के प्लेट लगाए गए हैं। ये कहता क्या है? उन्हें उनके अधिकारों से वंचित किया गया। उन्हें पहले राजनीतिक अधिकार प्राप्त थे, नागरिक अधिकार प्राप्त थे, सामाजिक अधिकार प्राप्त थे, उन्हें वंचित किया गया, उनकी नागरिकता को छीना गया और उसके बाद उन्हें मानव भी नहीं रहने दिया गया। उनके साथ जानवरों से भी बुरा सलूक किया गया कंसंट्रेशन कैंप्स में। आप लोगों ने शायद एक व्यक्ति का नाम सुना होगा, एडोल्फ आइकमैन, जिसे कुछ वर्षों पहले पकड़ा गया था और उनका पूरा ट्रायल हुआ था। और उस ट्रायल के दौरान एक बहुत बड़ी पॉलिटिकल साइंस की लेखिका हैं, विचारक रही हैं, आना आरेंट। आना आरेंट ने पूरा का पूरा एक पुस्तक लिखा है आइकमैन इन जेरूसलम, और वो उस पर आलोचना भी कर रही हैं और तर्क भी प्रस्तुत कर रही हैं। ह्यूमन राइट्स का विचार वहीं से आता है कि हम सब सबसे पहले मानव हैं और चाहे हम किसी भी देश के हों, चाहे हम किसी भी मूल के हों, चाहे हम किसी भी नस्ल के हों, चाहे हमारा कद काठी कैसा भी हो, चाहे हमारा रंग रूप कैसा हो, चाहे हम किसी भी वर्ग के हों, चाहे हम किसी भी लिंगबोध के हों, so it doesn't matter we belong to which nation, which country, which race, which colour we belong to, what is the way of our living, our eating habits, our clothing, etcetera. It doesn't matter which age group we belong to, whether we are differently abled or not, हम दिव्यांगजन हैं या नहीं हैं, कोई भी बात मायने नहीं रखती। हम सबसे पहले मानव हैं। और संयुक्त राष्ट्र संघ ने सार्वभौमिक मानवाधिकारों की उद्घोषणा को जारी किया था। They had fulfilled the promises of the Second World War कि इसको रोका जाए, and they declared the Universal Declaration of Human Rights. बहुत दिलचस्प बात है कि भारतीय संविधान में जो मूल अधिकार हैं, the fundamental rights present in our constitution, they are also inspired by human rights. बहुत सारे मूल अधिकार आपको मिलते हैं जो ह्यूमन राइट्स में भी हैं। तो हमें ह्यूमन राइट्स के बारे में पढ़ना है और इसे हम लोग आलोचनात्मक दृष्टि से भी पढ़ेंगे। Critical perspective of human rights भी हम लोग देखेंगे कि क्या ह्यूमन राइट्स रेजीम नाम की कोई चीज बन गई है, क्या ह्यूमन राइट्स के नाम पर भी वायलेशन होता है, और क्या ह्यूमन राइट्स वाकई कारगर हैं, आर दे इवन इफेक्टिव? जब हम देखते हैं आए दिन कुछ ना कुछ हो रहा है। आप देखिए रूस यूक्रेन का युद्ध चल रहा है, तमाम जगह जब युद्ध होता है तो क्या ह्यूमन राइट्स का वायलेशन होता है? हमें इस प्रकार से इसके बारे में सोचना है। तो अगला टॉपिक हम पढ़ते हैं राइट्स का। इतना ही नहीं, इसके बाद हमें पढ़ना है डेमोक्रेसी, यानी आपके पेपर वन में जो पहला भाग है लोकतंत्र, उसको आपको लोकतंत्र पढ़ना है। और लोकतंत्र में क्या-क्या पढ़ना है, सबसे पहले आपको शास्त्रीय यानी कि क्लासिकल और कंटेम्प्रेरी यानी कि समकालीन इन सिद्धांतों को पढ़ना है। लोकतंत्र के शास्त्रीय सिद्धांत क्या है और समकालीन सिद्धांत क्या है। अरस्तु को पढ़ेंगे तो कुछ और मिलेगा, अगर आप आगे बढ़ के जॉन डीवी को पढ़ेंगे तो कुछ और मिलेगा, आप गांधी को पढ़ेंगे तो कुछ और मिलेगा, डॉक्टर बी आर अंबेडकर को पढ़ेंगे कुछ और मिलेगा, जूलियस न्येरेरे को पढ़ेंगे तो कुछ और मिलेगा। यानी डेमोक्रेसी के बारे में बहुत सारी थ्योरीज हैं। शुम्पीटर को पढ़ेंगे तो कुछ और मिलेगा, है ना। इस तरीके से हमारे पास कई सारे थ्योरीज हैं, डाल की थ्योरी है, तमाम तरह के सिद्धांत हैं। जब आप इन सिद्धांतों से गुजरते हैं, कोई उदारतावादी लेखक हो, हम मिल को पढ़ेंगे तो कोई और विचार होगा, जॉन लॉक को पढ़ेंगे तो कोई और विचार होगा, रूसो को पढ़ेंगे तो कोई और विचार होगा। उसी तरह जब हम पढ़ेंगे हायक को तो कुछ और विचार निकलेगा। यानी प्रत्येक जो विचारक है वो अपने अवधारणा के अनुसार, अपनी धारणा के अनुसार विचार देता है। तो हमें क्लासिकल थ्योरीज पढ़नी है, यानी विचारकों को बांट देना है। कुछ क्लासिकल थ्योरीज हैं, क्लासिकल थ्योरी ऑफ डेमोक्रेसी, और कुछ है कंटेम्प्रेरी थ्योरीज ऑफ डेमोक्रेसी, जो आज की समकालीन थ्योरीज हैं। ये पहला चीज है। दूसरा हमको पढ़ना है डिफरेंट मॉडल्स ऑफ डेमोक्रेसी, यानी लोकतंत्र के अलग-अलग जो मॉडल हैं, यानी किस तरीके से किसी थ्योरी या डेमोक्रेसी के विचार को संस्थागत आयाम देने का प्रयास किया जा रहा है। मॉडल क्या हुआ? एक डेमोक्रेसी का विचार है, एक थ्योरी है, उसे कैसे हम लोग ढांचा प्रदान कर रहे हैं, and what is the better model, what are the limitations of each model, what are the different features of each model, and what are the pros and cons, etcetera, etcetera. अब हमें कौन-कौन से मॉडल्स को ध्यान रखना है? नंबर वन, रिप्रेजेंटेटिव मॉडल, यानी प्रतिनिधित्व वाला मॉडल, कि कैसे रिप्रेजेंटेटिव मॉडल ऑफ डेमोक्रेसी काम करता है, यानी पूरा का पूरा डिस्क्रिप्टिव रिप्रेजेंटेशन, प्रेस्क्रिप्टिव रिप्रेजेंटेशन, तमाम तरह की चीजें हम इसमें पढ़ते हैं। इसके बाद आप पढ़ेंगे पार्टिसिपेटिव मॉडल ऑफ डेमोक्रेसी, यानी भागीदारिता, कि केवल हमारा प्रतिनिधित्व होना काफी नहीं है, हमने अपने एमपीज भेज दिए, अपने एमएलएज भेज दिए, हमने अपना प्राइम मिनिस्टर वहां पे हमारे एमएलए से, एमपीज से बन गया। किसी देश में हम देखते हैं कि किसी ने बाकायदा राष्ट्रपति को सीधा चुन लिया, संयुक्त राज्य अमेरिका जैसे हुआ, तो ये हो गया प्रतिनिधित्व का मॉडल। लेकिन क्या इसमें हमारी भागीदारिता सही मायनों में आ रही है? क्या समाज के अलग-अलग तत्वों की भागीदारिता सुनिश्चित हो रही है? Is every content present in the society, whether or not every unit present in the society, is it able to participate in the democratic processes or not? ये आपका अगला सवाल बनता है जिसे हमें इसमें पढ़ना होता है। इतना ही नहीं, फिर हम पढ़ते हैं डेलिबरेटिव मॉडल ऑफ डेमोक्रेसी। आखिर जहां पर लोकतंत्र एक मॉडल की तरह मौजूद है, वहां पर तर्क, वहां पर विचार विमर्श, वहां पर वाद विवाद, वहां पर डेलिबरेशन, डिस्कशन, कंसेंसस, कॉम्प्रोमाइज, ये हो रहा है कि नहीं हो रहा है, वहां कंसेंट कैसे पहुंच रहा है, ये तमाम तरीकों से हमें फिर डेलिबरेशन या डेलिबरेटिव मॉडल ऑफ डेमोक्रेसी को पढ़ना होता है। तो ये आपका अगला टॉपिक हुआ, राइट्स के बाद डेमोक्रेसी। इसके बाद हमें पढ़ना होता है कॉन्सेप्ट ऑफ पावर।
पावर को आप पावर कह लीजिए, कभी-कभी इसके लिए शक्ति शब्द का प्रयोग होता है और कभी-कभी हम कह सकते हैं सत्ता। अभी के लिए मैं पावर कहना चाहूंगा। पावर कैसे हम समझें, सरल में रूप में क्या है? इसे एक सामर्थ्य के रूप में समझा जा सकता है। इसके कई प्रकार हो सकते हैं, जैसे कि मान लीजिए कायदे से मैं किसी दूसरे व्यक्ति को कोई ऐसा काम करने के लिए विवश कर दूं जो सामान्य परिस्थितियों में वो न करना चाहे, तो इसका मतलब क्या हुआ, मैं उसके ऊपर अपना पावर का इस्तेमाल कर रहा हूं। लेकिन ये तो बड़ी आरंभिक परिभाषा हुई ना, power as decision making, power as agenda setting, कई तरह के इसमें आयाम हमें मिलते हैं। और आईआर से अगर जोड़ेंगे तो हार्ड पावर, सॉफ्ट पावर, ऐसे तमाम आयाम हमको मिल जाते हैं। पर Political Theory में कायदे से पावर को इस तरह से समझने का प्रयास किया जाता है, पावर एज अ एबिलिटी, ठीक है, एक एबिलिटी के रूप में, एक क्षमता के रूप में। लेकिन जानते हैं आपके सिलेबस में एक टर्म यूज किया है, उसे कहा जाता है हेजमनी, उसके बाद लिखा है आइडियोलॉजी और फिर लिखा है लेजिटिमेसी। यानी हम यहां पर व्यक्तियों के बीच के पावर की बात सिर्फ नहीं कर रहे हैं, हमें इसे राजनैतिक दृष्टिकोण से पढ़ना है। We have to understand it from the perspective of politics. हमें स्टेट और power, the process of legitimation, कैसे सत्ता को वैधता प्रदान की जा रही है, द आइडिया ऑफ हेजमनी के प्राधान्यता, है ना, कायदे से एक तरीके से पूरा का पूरा वर्चस्व से आगे बढ़ना। इसमें मैं एक और चीज पढ़ाता हूं कि प्रभुत्व और वर्चस्व में एक अंतर होता है, हम उसको भी डिस्कस करेंगे। लेकिन आप अभी अंग्रेजी के लिए हेजमनी शब्द को देखिए, एंटोनियो ग्रामशी ने बहुत अच्छा इस पे लिखा है। तो हेजमनी कैसे काम करता है, किस तरह से कोई विचार इतना प्रबल बन जाता है, हेजमनी क्या सहमति से आ रही है या बिना सहमति के आ रही है, यानी हेजमनी विद कंसेंट या हेजमनी विदाउट कंसेंट, ऐसे मुद्दों से हमें गुजरना होगा। और इसी प्रकार के प्रश्न आप देखिएगा यूपीएससी ने आपसे पूछा है। तो हमें अगला टॉपिक जो पढ़ना है Political Theory में, वो है कॉन्सेप्ट ऑफ पावर। इतना ही नहीं, फिर हम पढ़ेंगे पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज, यानी कि राजनैतिक विचारधाराएं। और हमें सारी विचारधाराएं नहीं पढ़नी है, पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज तो बहुत सारी हैं, आपको सारी विचारधाराएं नहीं पढ़नी है। ध्यान दीजिएगा, पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था, I have shared this with you, you are not supposed to undertake the entire BA honours political science. आपको थोड़ा पढ़ना है। कौन कौन सी आइडियोलॉजीज पढ़नी है? नंबर वन हमें पढ़ना है लिबरलिज्म, उदारतावाद। उदारतावाद क्या है, इसके प्रमुख अंग क्या हैं, कैसे उदारतावाद अन्य विचारधाराओं से अलग है, उदारतावाद राज्य के बारे में क्या सोचता है, उदारतावाद न्याय के बारे में क्या सोचता है, समानता के बारे में क्या सोचता है, अधिकार के बारे में क्या सोचता है, स्वतंत्रता के बारे में क्या सोचता है, लोकतंत्र के बारे में क्या सोचता है, सत्ता के बारे में क्या सोचता है ना। How liberalism is theorizing और thinking about state, justice, liberty, freedom, equality, democracy, power और अथॉरिटी। इस तरीके से हम उदारतावाद को देखेंगे, मेन स्कॉलर्स क्या रहे हैं, इस तरीके से उदारतावाद को पढ़ेंगे और इसी को फॉलो करते हुए हमें बाकी विचारधाराओं को पढ़ना है। जैसे उदारतावाद या लिबरलिज्म के बाद आपको पढ़ना है सोशलिज्म यानी समाजवाद, और फिर समाजवाद से भिन्न करते हुए देखिए कितना अच्छा सिलेबस है, मार्क्सिज्म। अक्सर बच्चे पूछते हैं सर ये क्या इसमें डिफरेंस है, सोशलिज्म, मार्क्सिज्म, कम्युनिज्म में क्या डिफरेंस है, ये तीनों एक दूसरे से अलग कैसे हैं? तो हम इसको देखेंगे, समाजवाद को पढ़ेंगे, हम पढ़ेंगे पूरा का पूरा मार्क्सवाद को, फिर हम पढ़ेंगे फासिज्म यानी फासीवाद, एडोल्फ हिटलर, मुसोलिनी। इतना ही नहीं, करंट में बहुत इंपॉर्टेंट है, मेरे ख्याल से पिछले वर्ष की न्यूज है कि फिर से जर्मनी में प्रयास किया जा रहा है कि कैसे फासीवाद आए, नव फासीवाद उसको बोला जा रहा है, ये हमारे इर्द गिर्द घट रहा है, तो फासिज्म। फिर हम पढ़ेंगे गांधीज्म यानी महात्मा गांधी से उत्पन्न हो रहे विचार, पूरा का पूरा उनका दायरा, हिंद स्वराज से लेके तमाम तरह की चीजें हमें पढ़नी होंगी, ग्राम स्वराज, नई तालीम, हिंद स्वराज, दस तरह की बातें, और उसके बाद उसमें ट्रस्टीशिप वगैरह थ्योरीज भी जाननी होती हैं। और फिर हम पढ़ेंगे फेमिनिज्म यानी कि नारी अधिकारवाद, कि नारीवाद कैसे सोच रहा है, नारी अधिकारवाद किस प्रकार से इन तमाम बिंदुओं के बारे में एक अपनी धारणा बना रहा है। तो पेपर वन का जो पहला पार्ट है ना आपका, वो है Political Theory का पार्ट, और Political Theory में इन सब चीजों को हमें पढ़ना है। We have to study all these things. So we will start with what is theory and meaning approaches, then we move on to state, justice, liberty, equality, rights, democracy, power and ideologies. ये तमाम चीजें मुख्यतः हमें इसमें पढ़नी होती हैं, और जब आप इसको पढ़ते हैं तब हमें समझ में आता है कि किस तरीके से ये पूरा का पूरा विचार जुड़ा हुआ है। तो कायदे से सबसे पहले जब आप थ्योरी पढ़ते हैं ना, तो थ्योरी पढ़ते हुए हमें कॉन्सेप्ट्स की एक अच्छी समझ को दिमाग में रखना चाहिए। इसके बाद आपका ये पेपर आगे बढ़ता है और आप थॉट में जाते हैं, यानी विचारों के स्तर पर जाते हैं, कंसेप्शंस में घुसते हैं, और उसमें क्या पढ़ना होगा, इंडियन पॉलिटिकल थॉट यानी भारतीय राजनीतिक चिंतन और वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट। इसके बारे में मैं आपसे बातचीत अगले वीडियो में करूंगा। तब तक के लिए thank you so much. आप तैयारी अच्छे से करिए और Prospect IAS के साथ जुड़कर अपनी तैयारी को और बेहतर बनाइए। All the best.